सोजाओ BTS चलो शुरू करते हैं चलो सबी एक साथ बोलते हैं Run BTS जिमिन तुमने ऐसे ही किया था ना? हाँ आज का सर्टब तो नीन लेने के लिए बहुत अच्छा है लेकिन आज हम सबी करने के अवाले हैं आज का Run BTS का टॉपिक है सोना सोना आज का टॉपिक है पजामा पार्टी ओ पजामा पार्टी आज की पजामा पार्टी में BTS 5 तरह की गेम्स कहलेंगे कागच की प्लेंज उड़ा कर BTS पार्टी के लिए अपना पजामा चूज करेंगे तो BTS की पजामा पार्टी में आप सभी का स्वागत है गेम शुरू किया जाए मुझे कौन सा पेपर लेना चाहिए चलो सिल्वर वाला लेता हूँ एरोप्लेन बन जाते ही आपको अपना हाथ कड़ा करना है मेरा हो गया तो जिन सबसे पहले पचामा चूस करेंगे हो गया है अभी हो गया अरे इसे फोल्ड कैसे करना है आरन को पेपर प्लेन भी बनानी नहीं आती तुम्हें इतने सारे पेपर एक साथ फोल्ड क्यों किये है तुम्हीं बता दो कैसे करना है आरन तुम्हें नहीं पता तो जोर सा चलाओ इन पेपर से पचामा कैसे चूस करना है हमारे एरोप्लेन जिसमे पजामा पे गिरेगी वो हम पहलेंगे तो क्या हम एरोप्लेन के दूरी नहीं ना अपने वाले नहीं ऐसा कुछ भी नहीं होगा मैं वो यूनिकॉन वाला पजामा जूस करने वाला हूँ क्या यूनिकॉन वाला ओ तुम्हें तो मिल गया और मुझे वो ब्लू वाला चाहिए ओ ये तो बीच में रह गई नहीं देखो ये ब्लू वाले की तरफ वोड़ी हुई है अरे वाश होगा ये तो कमाल का है मुझे ये बहुत अच्छा लगा मैं इसे घर ले जाना चाहता हूँ मैं कौन सा चूस करूँ किसी पेबी डाल दो वी वी तुमने तो अपने जैसे ही कबने चूस किये है जे होप ये बेंड में इतनी बुरी नहीं है नहीं मुझे नहीं पसंद अरे ये तो यही पर रह गई जाओ आप तुम्हारी बारी लास्ट में आएगी चलो अप मैं उड़ाता हूँ जाओ जिमिन तुम भी लास्ट में आना चलो अप मेरी बारी मुझे ये वाला मेलाना आरे मप्तु लड़ाई हमारे बीच है चलो चलते है मुझे ये बहुत अच्छा लगा चलो तुम्हारी लिए सबसे बुरा कौन सा है क्या फर्क पड़ता है मैं कोई भी पहल लूँगा ओ तो ये वाला मेरा हुआ ना अधी वा दोस्तों देखू ये अच्छा है ना मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा ओ ये तो बिल्कुल सिदा पैंट पे ही गिरा है और मुझे ये टी-शेट पजामा मिला है आप मैंसे जो भी सबसे लास्मेट चेंज करके आएगा उसे पनिश्मेंट दी जाएगी चलो चल्दी करो भागो चंकुक भागो मैंने जादा मुझे पनिशमेंट मिले आप सभी की पास से दो मेनट पज़े है कहीं मैं सबसे लास्टमे तो नहीं हूँ लगता है लास्टमे जमिन देखो मैं भी आ गया ओ तुम सब लोग आ गया मैं पीछे रहा गया पता नहीं मुझे क्या पनिश्मेंट दी जाएगी तो चलिए हम सभी ने अपने अपने पजामास पहल लिये हैं देखो मेरे पास तो सब कुछ मैजिक मैचिंग है शुगा अपने कप्रे ज़रा पीछे से दिखाना शुगा की ट्रेस तो काफे अलग है और तुम बताओ जंकुक तुम्हे अपने कप्रे कैसे लगे हाँ मुझे ये बहुत अच्छा लगा मुझे इसी तरह के कप्रे पसंद है तो अब बताए आज हम क्या करने वाले हैं तो फर्स्ट गेम में सभी मेंबर्स एक लाइन में बैठेंगे लाइन में से सबसे पहला मेंबर पेपर पे कोई भी एक वर्ड लिखेगा और उस वर्ड को देखकर आगे वाले मेंबर को उस वर्ड की ट्रॉइंग बनानी है इसी तरह ये गेम आगे से आगे केला जाएगा और फिर लास्ट मेंबर को वही वर्ड लिखना होगा जो फर्स्ट मेंबर न लिखा था हम सबी इतने सालों से साथ है ये गेम तो हम आसारे से कह सकते हैं चलो ड्रॉइंग गेम शुरू करते हैं जिमेन क्या तुम तैयार हो? हाँ चलो शुरू करते हैं सुनियों सबी I love you क्या तुम ये लिखने वाले हो? देखो जंकुक ये ट्रॉइंग में कैसा बनाऊ? जंकुक अच्छे से ट्रॉइंग करना अरे ये कौन सा वार्ड है? मुझे लगता है जंकुक ने अच्छे ट्रॉइंग की होगी अरे हाँ मैं समझ गया देखो शुगा ये ट्रॉइंग करना तो बहुत मुश्किल है नहीं शुगा तुम कर सकते हो थोड़ी क्रियेटिविटे दिखाओ आरम तुमारे वर्ड के ये साब से तुम्झे ये ट्रॉइंग सही लग रही है देखो जिहूप तुम समझ गये न? हाँ जिहूप क्या तुम सच में जानते हो पता नहीं आखरी वर्ड क्या होगा चलो हो गया मुझे लगता है मैंने सही किया है चलो जल्दी बनाओ मुझे आप सभी के भरोसा है ये उतना वे मुश्किल नहीं है नहीं हम गलत भी हो सकते है सुनो जेहूप सरा पीछे तो देखो ये तुमने कब बनाया देखो जन ओ तुमने ये बनाया है जल्दी करो जन हमारे पास जादा समय नहीं है बस हो गया अधी हाँ मुझे समझ आ गया वी को तो सबसे आगे बिठाना चाहिए जन मुझे तुम पे भरोसा है मेरा जवाब है आर्मी जन तुमने गलत आंसर लिखा है मुझे आर्मी बॉम वर्ड मिला था और मैंने उसी की ट्रोइंग बनाई जरा सभी अपनी ट्रोइंग दिखाना इन सभी ने आर्मी बॉम ही लिखा है मैंने तो आई पापल यू लिखा था मैंने भी यही बनाया था सही जवाब था आर्मी आई पापल यू इसलिए तो मैंने लेंबो बनाया था वेसे ही गलती शुरू कहां से हुई कोई बात नहीं, जिनने लिका है आर्मी और मैंने लिका है आई पापल यू तो दोनों को मिलाकर हमारा जवाब सही हुआ ओ, ये तो कमाल हो गया तो हम सब चीत गए शुका की ट्रॉइंग की वज़े से सब करड़ हो गई और वी की ट्रॉइंग की वज़े से मुझे लगा आंसर बीटिये सा लव यू है चलो दूसरे वाट की बारी डायक्टर इस जवाब को आप सही मानेंगे न हाँ इन्हें मानना ही होगा हाँ बिल्कुल आर्मी और आई पापली जो एक ही है न अगर ये इस बात को गलत मानेंगे तो इसका मतलब होगा कि ये हमें और आर्मी को गलत मानते हैं और अगर ऐसा हुआ तो हमारे होने का क्या पाइदा ओजिमिन के एक्टिंग तो बड़ी क्यूट है तो हम आपके पहले जवाब को सही मानते हैं देखा आर्मी के पास कमाल की शक्तिया है जिन को एजी वर्ड लिखना देखो इस बार कोई गलती मेंट करना ये वर्ड बहुत आसान है इतना आसान जल्दी करो ये बहुत आसान है देखो आर्म ये आज जे तो कितना साफ्ट है हो गया पीछे देखो वी हाँ बिल्कुल सही सुनो जेहुब हाँ ठीक है क्या था वो देखो जे में क्या ये गलत है मुझे स्टाप की हज़े देखका लग रहा है जेहुब का जवाब गलत है दोस्तो क्या मुझे अपना दिमाग लगाने की सरवत है हाँ जेमिन इस बारे में तोड़ा अलग तरीकी से सोचो सही है ना चलो चलदी करो मुझे ने लगता सही होगा सुनिए मेरा जवाब तैयार है सही जवाब है पाक जेमिन देखो मैंने आलभी लिखा था क्या सिफ मैंने ही गलत लिखा है जेमिन ने क्या से क्या कर दिया देखो मैंने तो हाटी बनाया है मैंने भी हाट लिखा था और मैंने भी लेकिन जेमिन ने इसे हाट से चिमिन बना दिया इतना इजी वर्ड में तुम लोगों ने बदल लिया सुनो इस बात वड़ा सीरियस हो कर किलते हैं लेट्स को जेमिन चलो शुर करते हैं ये सही है ना? हाँ सही है हो गया, देखो जिन तुम समझ गये ना? हाँ मैं समझ गया वैसे तो ये कन्फ्यूस कर देने वाला वर्ड है कैसा भी वर्ड हो, मैं कर सकता हूँ आरें तुम इसे गलत समझ ही नहीं सकते ओ, ये तो बहुत आसान है ये वर्ड तो सबको पता होना चाहिए बी अब तुम्हारी बारी वान, टू, ट्री हाँ, मैं समझ गया चल्दी से बताओ, क्या है भी ज्यादा अलग मत लिखो ये क्या है ये बला मैं कैसे ट्रो कर सकता हूँ जंकुक अपना दिमाग लगाओ ये तो कोई भी बना सकता है मुझे ने लगता है ये सही चवाब है शुगा अपना वर्ड दिखाओ वान, टू, ट्री क्या, वी लाइड हाँ, तो जंकुक ने वी लाइडी तो ट्रो किया है मैंने लिखा था मेरा पहला कंपोस किया हूँ गाना सारी कड़बर तुम्हारी विज़े से हुई है जो सबसे पहले दिमाग में आये वही लिखो चलो जगही चेंज कर लेते है मैं तो अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ देखो ये गेम हो जाने के बाद कोई किसी से नाराज नहीं होगा हाँ बिल्कुल ऐसा कैसे हो सकता है माफ करना दोस्त तुम्हें कंफ्यूस हो गया था चलो सबी तयार हो जाओ देखना ये वर्ट बहुत आसान होगा वैसे तो सारे ही वर्ट बहुत एजी थे तुम्हें ड्रोइं क्यों की है क्या वर्ट मुझे लिखना है चलो मैं फिर से लिखता हूँ रहने दो हो गया सुनो जिन वान टू त्री ओ इसे तो कोई गलत समझ ही नहीं सकता जल्दी करो हमें भी जानना है क्या लिखा है आरेम पीछे देखो आरेम ये तो तुम समझ ही जाओगे मुझे लगता है इस बार करड़ आरेम करेगा आरेम ये तो कोमार की ट्रॉइंग की है आरेम तुम्हें इतना गहरा नहीं सोचना था चिमिल वान टू टू त्री मुझे लगता है मैंने गलत समझ लिया इतना भी सीजियस मतलो चलो अब आगे बढ़ो ये लो चंकुक ये बनाना है चलो जड़ी से बना लेता हूँ हो गया ये लो शुगा सुनो शुगा साधा मत सोचना तुम मेरा जवाब है बांग शीगुक ये वाला थो हम सबी ने सही किया है देखो मैने क्या बनाया था ये देखते ही मैं समझ गया चलो फिश्टे सबसे पहले मैं ही लिखूंगा गेम केलते केलते मुझे कही नीम ना आजाए देखो जी हूप जी हूप जो सबसे पहले तुमारा दिमाग में आए वही बनाना जिन ये बहुत आसान है जादा गहरा मत सोचना चलो ठीक है इसे हलके में लेता हूँ जिन समझ गया ये लो आएम जैसा दिख रहा है वैसा समझो जादा मत सोचो हाँ ठीक है कितना टाइम क्यों लग रहा है तुमें देखो जी मैंने से जादा समझ देंगी कोशिश मत करना ये क्या है ये बहुत आसान है तुम सब जादा मत सोचो हाँ हाँ चलो देखते हैं क्या होता है देखो जंकुक ये क्या हो सकता है जंकुक चल्दी करो हाँ बना रहा हूँ जंकुक ट्रॉइंग बनाओ इतना मत सोचो मुझे तो लगता है आयम ने जरूर कोई गड़ बढ़ की है हाँ दीक है चलो ये शुगा को दिखा दो क्या तुमने फिर से विलायम लिखा है पता नहीं तुम सब क्या लिखते हो शुगा जादा मत सोचो इसे हलके मिलो शुगा ऐसा मत सोचो कि ये बहुत मुश्किल है देखिए तो मेरा जवाब है ये लगता है शुगा ने तो बिलकुल भी नहीं सोचा लेकिन मैंने तो ये बनाया था और मुझे तो करकोश लगा था क्या ये वी जैसा नहीं था हाँ मैंने भी वी ये लिखा था लेकिन तुम सबी ने गलत किया मैंने तो किमते हां लिखा था इस बार मेरी कलती थी मैंने ये वे लिखा था चलो इस बार कुछ सिंपल और येजी करते है तो ठीके मैं कुछ बहुत सिंपल लिखोंगा जीहोब इस बाचो है वही लिखना हो भी ये देखो लगता है ये तो सच में आसान है जीहोब ऐसी टोइंग कौन करता है देखो जिन हाँ, सिंपल इस बेस्ट चलो हो गया आरे मागर तुम गैस कर सकती हो तो ये सबसे आसान है दिखाओ सरा लेकिन अगर मैं फेल हो गया तो आरे मागर बनाओ, जादा मुश्किल मत बनाना ये देखो चिमन हीई, ये सिंपल है तुम्हें नहें लगता ये बहुत मुश्किल है ये मैं कैसे बनाओ, चिमन को तो सबसे लास्ट में बिठाना चाहिए हो गया ये देखो जंगुक देखो आरेम की ड्रोइंग ही कन्फ्यूस कर देने वाली है मैं तो वही बना रहा हूँ जो मैं न देखा है अरे वाँ जंगुक की ड्रोइंग तो देखो जंगुक तो सच में एक पेंचर है अरे चल्दी करो मुझे भी देखना है बस हो गया चंकुप ये देखो शुगा जादा मत सोचना जैसा दिख रहा है वैसा बना दो हाँ ये तो बहुत आसान है मेरा आंसर है जिराफ हाँ मेरा भी देखो हम सभी ने जिराफ ही बनाया है हाँ हम सभी को इसी तरह से खेलना चाहिए लेकिन आरेम के ड्राइंग थोड़ी कन्फ्यूजिंग थी आरेम ने जिराफ पर मुर्गी के पैर बनाया है चलो कोई बात नहीं दूसरों के पेंटिंग के बुरा या नहीं निकालते है तो ठीक है हम आगे बे इसी तरह से खेलेंगे 1, 2, 3 आपी